दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए william shakespeare के एक और नावल romeo and juliet को लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो दोस्तों, ये william shakespeare का एक ट्रेजिक ड्रामा है और इस प्ले की जो सेटिंग है वो इटली के शहर विरोना और मैंटुआ में रखी गई है। तो अब हम बात करते हैं william shakespeare के बारे में, थोड़ा सा जान लेते हैं। तो दोस्तों, william shakespeare अप्रैल 1564 को स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन यूनाइटेड किंगडम में पैदा हुए थे और उनकी डेथ अप्रैल 1564 को स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन यूनाइटेड किंगडम में हुई थी। तो ये तो था उसकी पैदाइश और उनकी डेथ। तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से एक दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप तक आसानी से आ जाए। तो अब हम आते हैं अपने प्ले की तरफ। तो दोस्तों, इस प्ले में काफ़ी सारे करेक्टर हैं जो इस जो इस प्ले में करेक्टर इस्तेमाल किए गए हैं वो हम देख लेते हैं। एक तो है romeo जो ट्रेजिक हीरो होता है। दूसरे इसके बाद पेरिस, फ्रायर लॉरेंस, इसके बाद आता है फ्रायर जॉन, इसके बाद आती है जो नर्स होती है जो juliet की दोस्त होती है। इसके बाद एक आ, इसके बाद आ जाता है टाइबाल्ट, कैपुलेट, लेडी कैपुलेट, ये मियाँ बीवी होते हैं दोनों। मोंटेग्यू, लेडी मोंटेग्यू, ये मियाँ बीवी होते हैं, इधर से ये और इधर से ये। इसके बाद juliet जो होती है ये कैपुलेट की बेटी होती है। प्रिंस एस्कुलस होता है, उसके बाद मर्किशियो। ये तो थे उनके करेक्टर। अब हम आते हैं summary की तरफ। दोस्तों, होता ऐसे है कि वेरोना के शहर कैपुलेट, वेरोना के शहर में कैपुलेट और मेंटेगुआ के सर्वेंट्स होते हैं, उनमें लड़ाई शुरू हो जाती है। बेनवोलियो और मोंटेग्यू इस लड़ाई को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। इस लड़ाई को देखकर प्रिंस एस्कुलस जो होता है वो फैसला एक सुनाता है, ये वाला। तो वो कहता है कि मुस्तकबिल में अगर इस तरह की लड़ाई होगी तो वो उसको सज़ा देगा और उसको सज़ा ये होगी कि उसको सज़ाए मौत होगी। तो इस तरह ये होता है कि जो तनाज़ात होते हैं वो बढ़ते नहीं होते, वो थोड़े से कम हो जाते हैं। अब होता ये है जो romeo होता है ये मोंटेगो का बेटा होता है, इसका ये बेटा होता है। वो अपने कज़न बेनवोलियो के पास भागता है और उसे बताता है कि उसको एक लड़की से प्यार हो गया है। अच्छा तो वो कहता है कि जो अपने प्यार को वापस नहीं करती वो बहुत अच्छी है। तो जो बेनवोलियो होता है वो उसे एक मशवरा देता है कि वो इस औरत को भूल जाए, वो इस औरत से भी ज़्यादा अच्छी खूबसूरत लड़की तलाश करे। तो ये सुनकर जो romeo होता है वो मायूस हो जाता है, क्योंकि बेनवोलियो की बात ने उसका दिल तोड़ दिया। वो अब उदास रहने लग गया है। तो इसके बाद इसी लम्हे पेरिस जो शहज़ादे का एक दोस्त शादी में आया हुआ होता है, एक शादी होती है तो उसमें जो शहज़ादे का दोस्त होता है उसका नाम पेरिस होता है, वो आया होता है। तो juliet भी आई होती है। जब वो उसको देखता है तो उसको उससे प्यार हो जाता है। वो उसके घर वालों से juliet का हाथ मांगता है। juliet के फादर कैपुलेट ये सुनकर खुश हो जाता है और उसे कहता है कि पेरिस को शादी के लिए दो साल का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि जो juliet है वो अभी छोटी है और उसकी उम्र चौदह साल है। तो दोस्तों ये juliet जो है ये चौदह साल की होती है। तो इसके बाद जो कैपुलेट फैमिली होती है वो अपने नौकर को एक लिस्ट देकर भेजता है ताकि वो मुनक्किद होने वाली पार्टी में लोगों को बुला सके। वो नौकर जाकर पेरिस को भी दावत में मदऊ करता है, इस उम्मीद के साथ कि पेरिस juliet का दिल जीत जाएगा। तो अब जो romeo और बेनवोलियो होता है वो अभी बात कर रहे होते हैं, रोजलीन के बारे में बात कर रहे होते हैं। तो इनकी मुलाकात कैपुलेट के नौकर से हो जाती है। वो जो लेकर ख़त लेकर आ रहा होता है, लिस्ट जिसके पास होती है। बेनवोलियो दिल में सोचता है कि इस पार्टी में शिरकत करनी चाहिए ताकि इस पार्टी में romeo अपनी महबूब का मुवाज़ना शहर की दूसरी लड़कियों से कर सके। जब वो ये बात romeo को बताता है तो वो भी इस पार्टी में शिरकत करने के लिए राज़ी हो जाता है। तो वो इसलिए हाँ करता है क्योंकि रोजलीन का नाम भी इस लिस्ट में होता है। वो तो इस वजह से जा रहा है और वो भी पार्टी में शिरकत करेगी। जो रोजलीन रोजलीन का नाम उस लिस्ट में होता है तो वो भी पार्टी में आएगी, तो इस वजह से वो भी हाँ कर देता है।
अब जो होता ये है कि कैपुलेट के घर में juliet अपनी मदर लेडी कैपुलेट और अपनी नर्स से पेरिस से शादी के बारे में बात कर रही होती है। juliet ने अभी तक पेरिस से शादी का नहीं सोचा होता, क्योंकि वो, लेकिन वो इस बात पर एग्री हो जाती है कि वो पेरिस को देखेगी और वो सोचने लगती है कि क्या उसको पेरिस से मोहब्बत हो सकती है या नहीं, क्या पेरिस उसके दिल में जगह बना सकता है कि नहीं, वो ये सोच रही होती है। अब जो पार्टी होती है वो शुरू हो जाती है। romeo जो बेचारा उदास होता है और उसका दोस्त बेनवोलियो उसके साथ वो कैपुलेट के घर में चले जाते हैं। तो romeo की ये नज़र होती है वो juliet पर पड़ जाती है और उसको इससे मोहब्बत हो जाती है और वो रो, रोजलीन को मुकम्मल तौर पर भूल जाता है। जैसे कि कुछ फासले से romeo juliet को अंदर दाखिल होते देखता है तो कैपुलेट का एक नौकर जिसका नाम टाइबाल्ट होता है, दोस्तों ये कैपुलेट फैमिली का एक सर्वेंट होता है। सर्वेंट ये एक मतलब कि फैमिली मेम्बर ही समझ लो होता है। वो उसे सच्चा, वो उसको पहचान, सॉरी पहचान लेता है उसको कि माउंट कि मॉन्टेग्यू का एक बंदा चुपके से पार्टी में शिरकत करने जा रहा है। वो हमला करने की तैयारी करता है, लेकिन जो कैपुलेट होता है वो उसे रोक देता है कि ऐसा ना करो। romeo juliet से बात करता है, दोनों एक दूसरे में अपनी अटेंशन को ज़ाहिर करते हैं। romeo juliet को किस कर लेता है, हालांकि उनको एक दूसरे का नाम तक नहीं पता होता। जब juliet की नर्स बताती है कि वो मॉन्टेग्यू का बंदा है जो उसके ख़ानदान के दुश्मन है, वो कैपुलेट फैमिली से बिलोंग करती है, तो वो भी परेशान हो जाती है। इधर जब juliet को पता चलता है कि जिस लड़के ने किस की है वो मॉन्टेग्यू का बेटा है, वो भी इतना ही परेशान हो जाती है। जैसे ही मर्कोशियो और बेनवोलियो कैपुलेट के घर से बाहर निकलते हैं तो romeo बाग की दीवार के ऊपर से छलांग लगाता है। उसका दिल juliet को पीछे छोड़ने का नहीं कर रहा होता, वो उसको पीछे नहीं छोड़ सकता। वो juliet को बाग के ऊपर एक खिड़की में से देखता है और वो देखता क्या है कि juliet उसका नाम पुकार रही है, romeo कर रही है।
तो वो प्यार करने की कस्में खा लेते हैं। Romeo अपने दोस्त को ढूँढने लग जाता है, जो Romeo के दिल के अचानक टर लेने पर परेशान हो गया होता है और वो चुपके चुपके से शादी करने के लिए तैयार हो जाता है। Romeo का जो दोस्त होता है, इन दोनों ख़ानदान के दरमियान पुरानी लड़ाई को ख़त्म होने का इम्कान ज़ाहिर करता है कि इनकी जो लड़ाई है पुरानी, वो ख़त्म हो जाएगी। तो अगले दिन जो Romeo और juliet जो होते हैं, वो फ्रायर लॉरेंस के सेल में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? फ्रायर लॉरेंस के सेल में जाते हैं और शादी कर लेते हैं। juliet की जी की नर्स जो होती है, जो इस राज को जानती है, वो ऐसे करती है कि एक सीढ़ी खरीद लेती है। सीढ़ी इस वजह से ख़रीदती है ताकि वो कमरे में से दीवार से छलांग सके। अगले दिन बेनवोलियो और मरकोशियो का सामना टाइबाल्ट से होता है, जो juliet का कज़न होता है। वो इस बात से नाराज़ होता है कि Romeo ने कैपुलेट की पार्टी में क्यों शिरकत की है। इधर Romeo आ जाता है। अब शादी करने के बाद Romeo टाइबाल्ट का रिश्तेदार बन जाता है। Romeo कैपुलेट से इल्तिजा करता है कि वो इस लड़ाई को ख़त्म कर दे, जब तक कि वो समझ ना जाए कि Romeo क्यों लड़ना नहीं चाहता, लेकिन वो इनकार कर देता है और लड़ने लग जाता है। अब मरकोशियो जो इधर ही खड़ा होता है, जो ये बातें सुन रहा होता है, तो वो कहता है कि वो खुद टाइबाल्ट से लड़ेगा। लड़ाई शुरू हो जाती है। तो जो Romeo होता है वो छलांग लगा लगा कर इन दोनों के दरमियान में आ जाता है ताकि वो इस लड़ाई को ख़त्म कर सके, उनको लड़ाई से रोके। जो टाइबाल्ट जो होता है वो Romeo के हाथ के नीचे से एक वार करता है जो मरकोशियो को लगता है और वो मर जाता है। Romeo को गुस्सा आता है कि उसने क्यों इसको मारा है, तो वो भी टाइबाल्ट को मार देता है और भाग जाता है। प्रिंस एस्केलस ये अब वो जो बादशाह होता है वो Romeo को इस जुर्म की सज़ा ये देता है कि उसे जिला वतन करने का ऐलान कर देता है कि इसको मुल्क से निकाल दो, शहर से निकाल दो। इधर फ्रायर लॉरेंस जो होता है वो Romeo के लिए शादी की रात juliet के साथ गुजारने का इंतज़ाम कर लेता है, इससे पहले कि सुबह हो जाए और Romeo को मैंटुआ जाना पड़ जाए। तो दोस्तों ये एक शहर है इटली में, तो वहाँ उसको भेज के वो वहाँ चला जाए, वो वहाँ जाने की तैयारी कर लेता है। अपने कमरे में बैठी juliet अपने नए हस्बैंड का इंतज़ार कर रही होती है।
कमरे में नर्स दाखिल होती है और juliet को बताती है कि romeo ने टाइबल्ट को मार दिया है। juliet परेशान हो जाती है कि उसने ये क्या कर दिया, उसने इस बंदे से शादी की है जिसने इसके रिलेटिव को मार डाला है। लेकिन वो अपने आप को एडजस्ट कर लेती है कि उसका फ़र्ज़ romeo की मोहब्बत के साथ है, वो romeo को नहीं छोड़ सकती क्योंकि उसको उससे प्यार हो गया होता है। रात होती है, romeo कमरे में चला जाता है। तो इस तरह से वो अपना लव भी हासिल कर लेते हैं और शादी भी हासिल कर लेते हैं। तो अगली जब सुबह होती है तो romeo जो होता है वो juliet को अलविदा कर देता है। अब उनको ये नहीं पता होता कि वो दोबारा कब मिलेंगे, क्या वो दोबारा मिलेंगे भी सही या नहीं। तो juliet को पता चलता है कि हालात को सामने रखते हुए उसके फादर ने juliet की शादी पेरिस से तीन दिन बाद करने का फ़ैसला कर लिया है। वो अपने फादर को नहीं बता सकती कि उसने romeo से शादी कर ली है। वो पेरिस से शादी नहीं करना चाहती। वो अपनी नर्स से मशवरा करती है तो उसकी नर्स उससे बेवफाई का बेवफाई ज़ाहिर कर देती है। तो वो कहती ये है कि तुम पेरिस से शादी कर लो, जो हुआ सो हुआ, तुम उसको भूल जाओ, तुम ये समझो कि romeo मर गया है। और वो उसे आगे बढ़ने का मशवरा दे देती है। लेकिन juliet जो होती है वो इसके मशवरे को नज़रअंदाज कर देती है। वो जल्दी से फ्ल-, फ्रायर लॉरेंस उसके पास जाती है, जो मैंटोआ में juliet को romeo से मिलाने का प्लान बना लेता है। और वो प्लान ये बनाता है कि शादी से एक रात पहले juliet को एक मेडिसिन लेनी पड़ेगी, जिससे ज़ाहिर होगा कि वो मर गई है, लेकिन हकीकत में वो मरेगी नहीं। जब उसे सुपुर्द खाक करने लगेंगे तो romeo और फ्रायर लॉरेंस उसे खुफिया तौर पर निकाल लेंगे। इस तरह से वो अपने ख़ानदान से आज़ाद हो जाएगी और romeo के साथ ज़िंदगी गुजारने लग जाएगी। तो जब juliet वापस घर आती है तो उसको पता चलता है कि उसकी शादी एक दिन आगे हो गई है। जिस दिन juliet की शादी होने वाली होती है उस रात को juliet मेडिसिन ले लेती है। तो अगली जब सुबह नर्स उसके रूम में जाती है तो वो क्या देखती है कि वो मुर्दा हालत में पड़ी हुई है। तो दोस्तों वो मरी नहीं होती, वो दवाई का असर होता है कि वो बेहोश हो गई होती है। कैपुलेट की फैमिली परेशान हो जाती है और juliet को दफन किया जाता है, लेकिन फ्रायर लॉरेंस वाला वजाहती मैसेज romeo तक नहीं पहुंचता होता।
Romeo को सिर्फ इतना पता चलता है, वो इतना सुनता है कि Juliet मर गई है, तो वो फैसला कर लेता है कि वो इसके बगैर नहीं रह सकता, उसके बगैर तो उसकी ज़िंदगी अधूरी है, वो कैसे अपने आप को उस दुनिया में रख सकेगा। तो वो फैसला ये करता है कि वो अपने आप को मार ले। तो वो अपने आप को मारने के लिए एक जहर की शीशी ख़रीदता है। तो वो Juliet की जहाँ पे कब्र होती है तो वहाँ पे तेज़ी से भाग के चला जाता है। जब वो वहाँ पे जाता है तो वो क्या देखता है कि उधर पेरिस जो होता है वो भी आया होता है। तो उनके दरमियान में वो ऐसे फूल बिखेर रहा होता है कब्र पे। Romeo और पेरिस जो होते हैं वो झगड़ने शुरू कर देते हैं। तो लड़ाई लड़ाई में जो Romeo होता है वो पेरिस को मार देता है और कब्र में दाखिल हो जाता है और जहर पी लेता है और वो उसके साथ मर जाता है। इसी वक्त फ्रैर लॉरेंस जो होता है वो आता है अब, तो वो देखता है, उसको शक होने लग जाता है कि Romeo ने पेरिस और बाद में ख़ुद को मारा है। Juliet इस वक्त जाग जाती है, उसको होश आता है। Juliet अपने Romeo को देखती है, उसको एहसास होता है कि उसने खुद जहर देकर मरा है, उसने खुद जहर ली है। तो वो उसके जहर आलूद होंठ पर किस कर लेती है। इसके बाद Juliet Romeo का खंजर अपने सीने में घोंप लेती है। इस तरह से वो भी मर जाती है। तो अब होता ये है कि जब कैपुलेट और मैंटोगुआ दोनों आ जाते हैं, दोनों फैमिलीज़ आ जाती हैं, जो हर वक्त एक दूसरे के दुश्मन होते हैं वो आ जाते हैं। तो अब जो मेंट मोंटेग्यू है वो ऐलान करता है कि उसकी वाइफ जो है अपने बेटे की जिलावतनी के गम में मर गई है। अपने बच्चों की लाशें देखकर कैपुलेट और मैंटेगुआ अपनी पुरानी लड़ाई को ख़त्म कर लेते हैं और अब शहर में अमन से रहने के लिए राज़ी हो जाते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।